दोस्तों, हम सब लोग बाहर जाके डोसा, इडली, सांभर ये सारी चीज़ें तो खाते ही हैं, तो उनके साथ खाने के लिए हम लोग चटनी लेते हैं। तो वो जो चटनी है घर पे कैसे बनाई जाती है, आज मैं आप सबके साथ इसका आइडिया शेयर करने वाली हूँ। इस चटनी को आप झटपट बनाकर एक हफ्ते तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। और जब भी आप घर में डोसा, इडली, बड़ा कुछ भी साउथ इंडियन खाना बनाएं, इस चटनी को फटाफट से बनाकर सर्व कर सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ले ली है एक कढ़ाई। ये मैं स्टील की कढ़ाई ले रही हूँ, आपके पास जो भी हो वो ले सकते हैं। कढ़ाई में डाला है लगभग पाँच चम्मच तेल। तेल गर्म होते ही मैंने इसमें एक कप मूंगफली दाना डाला है और इनको हम फटाफट से चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। जैसे ही ये बीच से फटना शुरू हो जाएगी, इसका मतलब हो जाएगा कि ये भून चुकी हैं। भुनने के बाद डाली है मैंने हरी मिर्च, चार लहसुन की कलियां और डाल देंगे खूब सारे करी पत्ता। साथ ही साथ इसमें डालूंगी मैं भुनी हुई आधा कप चने की दाल। इन सारी चीज़ों को हमें चलाते हुए अच्छे से भूनना है। मूंगफली तो यहाँ पर आधी पहले से ही भुन चुकी है, बस इन सारी चीज़ों को और हमें दो मिनट तक मूंगफली के साथ ही अच्छे से चलाना है, जिससे कि ये अच्छे से भुन जाए। तो यहाँ पर इन सारी चीज़ों को मैंने मूंगफली के साथ लगभग दो मिनट तक ही हाई फ्लेम पे भूना है। सारी चीज़ें अच्छे से रोस्ट हो गई हैं और इनमें से जो खुशबू है ना, वो भी बहुत बढ़िया आ रही है। तो बस अब मैं फ्लेम को बंद कर दूंगी और इन सबको कर लूँगी रूम टेम्परेचर पे ठंडा। ठंडा होने के बाद ही हम आगे के प्रोसेस की ओर बढ़ेंगे। सारी चीज़ें ठंडी होने के बाद इनको डालूंगी मैं एक ग्राइंडिंग जार में। तो तेल को आप ऐसे हटा के फिर डालें या फिर आप इनको छान भी सकते हैं। और डाल दिया है एक कप सूखा नारियल का पाउडर। अब डालूंगी मैं दो से तीन चम्मच भर के खट्टा दही, नमक स्वाद के अनुसार। डालूंगी थोड़ा सा हरा धनिया और इन सारी चीज़ों को हम पहले पीस लेते हैं। तो अभी मैं इसमें पानी नहीं डालूंगी, पहले एक बार चला लूँगी। चलाने के बाद ये कुछ इस तरीके की हो गई है। तो डाल दिया है मैंने इसमें एक कप पानी और पानी डालकर इसको हम फिर से पीस लेते हैं। पीसने के बाद हमारी चटनी बनके तैयार हो गई है। इस चटनी को मैंने निकाल लिया है एक बाउल में। बहुत टेस्टी लगती है दोस्तों ये चटनी। इस चटनी को आप डोसा के साथ, इडली के साथ, बड़ा के साथ खा सकते हैं। खाने में स्वादिष्ट और बनाने में तो बहुत बहुत ज़्यादा आसान। ये चटनी हर किसी को बहुत पसंद आती है। मैंने अपने घर में आज डोसा बनाया है, सांभर बनाया है, तो उसके साथ मैंने इसको सर्व किया है। चलिए मैं इसको टेस्ट कर लेती हूँ। और ये जो डोसा बनाया है मैंने, ये स्पॉन्ज डोसा बनाया है और ये लाल चटनी भी बनाई है। इसका अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताएं, जल्दी मैं आपको इसका वीडियो भी दिखाऊंगी। एक बाइट खाया, मुझसे तो रहा नहीं गया, तो मैं तो और खाने जा रही हूँ। आइडिया पसंद आए तो कमेंट करके बताना। मिलेंगे आपके साथ अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। नमस्ते।